और ये नरसिंहपुर का चौराहा है, ये नरसिंहपुर का समोसा है। गाइस अब हम uttarpradesh एंटर कर चुके हैं। चाय uttarpradesh की चाय है, गंगा नदी, और ये डिलीशियस भोजन जो कि लगभग आ ही गया है। Hey guys, welcome back to new blog. Shravan मास में हमारा एक विजिट टूर बना है जो कि हम लोग जाने वाले हैं आज काशी। काशी की ओर आज हम लोग निकल रहे हैं। 650 किलोमीटर का यह सफ़र कितनी देर में तय होता है और रास्ते में क्या क्या व्यूज़ मिलने वाले हैं और क्या क्या माहौल रहता है आज का रास्ते का, जो कि हम देखते हुए निकल रहे हैं। और मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं ये हमारी कार खड़ी हुई है और अभी फ़िलहाल मैं हूँ रोड पर, हाईवे पर। और तो यहाँ से हम लोग बस स्टार्ट कर रहे हैं और अभी लगभग 6 बज रहे हैं और यहाँ से बस हम लोग निकलने वाले हैं। तो थोड़ा सा अभी सेटअप कर रहे हैं, उसके बाद यहाँ से निकलते हैं। बस तैयारी भी हो गई है, हमारी कार भी रेडी है और बस यहाँ से निकलने के लिए हैं तैयार।
अपन भी डाल दें वाराणसी को।
तो चलिए चलते हैं।
वो एक्चुअली
लो भैया खा लो खुरमी खुरमी खुरमी। और अभी नरसिंहपुर में आके थोड़ा रेस्ट ले लिए हैं, नाश्ता वास्ता कर लेते हैं, उसके बाद फिर थोड़ा सा निकलते हैं। तो पोहा तो यहाँ मीठा मीठा है, तो पोहा तो हम खाएंगे नहीं, अभी समोसे निकलने वाले गरम में, तो समोसे लेते हैं। फ़िलहाल अभी भुंज रहे हैं, तल रहे हैं गरम गरम, तो उसका इंतज़ार हो रहा है। तब तक थोड़ा सा यहाँ घूम लेता हूँ। और ये चौराहा में बहुत बार जब भी आता हूँ यहाँ से निकलता हूँ, यहाँ रुकता ही हूँ। हम लोग सागर जाते हैं तब भी यहाँ आना होता है।
कायम है बोल क्या?
ये नरसिंहपुर का समोसा है,
ठीक है।
ये नरसिंहपुर का समोसा और पोहा है, और ये हम हैं। तो चलो समोसे खा लेते हैं यार, भूख लग गई होगी। सुबह 4 बजे का ऑर्डर।
ऐसी होगी पहाड़ पे नर्मदा जी थोड़ी।
और दोस्तों थोड़ा सा ब्रेक भी ज़रूरी है, काफ़ी लंबा रास्ता है और अभी हम लोग लगभग 400 420 किलोमीटर हम लोग आ चुके हैं और थोड़ा सा भोजन के लिए रुके हुए थे, तो बस भोजन वोजन हो गया है, अब निकलते हैं यहाँ से। गाइस अब हम uttarpradesh एंटर कर चुके हैं। uttarpradesh की चाय,
भले यूपी अगर वो धोखे से पीएम बन गया ना, भारत का कर्जा खत्म हो जाएगा।
टपरी की चाय में अलग ही मज़ा है। और बस वाराणसी हम पहुंचने वाले हैं काशी।
10 साल के लिए बरकरार। और
अभी थोड़े से चाय की चुस्कियाँ लेते हुए आगे बढ़ते हैं क्योंकि काफ़ी लंबा सफ़र हो गया है और छोटे छोटे ब्रेक लेना भी थोड़ा सा जायज़ होता है। तो ये चाय uttarpradesh की चाय है और अभी समय हो चुका है लगभग 4:30 4:45 लगभग हो चुका है अभी, और बस हम लोग पहुंचने ही वाले हैं, मतलब समथिंग 6 बजे पहुंच जाएंगे हम लोग वाराणसी काशी। फिर वहाँ पे आगे का प्लान देखते हैं क्या है।
बोलो।
और ये देख रहे हैं आप uttarpradesh की गंगा नदी, जो कि शाम का माहौल।
4 किलोमीटर यहाँ नहीं है, 1 किलोमीटर।
और ये रूम हम लोग ने जो लिया है रेंट पर, इसी में आज स्टे हम लोग कर रहे हैं। काफ़ी थक चुके हैं क्योंकि 650 किलोमीटर लगभग हम लोग आ चुके हैं। सुबह के 6 बजे से निकले थे तो शाम के 6, 6:30 बजे हम लोग पहुँचे हैं बनारस। मॉर्निंग में कल हम लोग kashi vishwanath मंदिर जाने वाले हैं क्योंकि आज सोमवार था तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी और ट्रैफिक के कारण परेशानी का सामना भी करना पड़ा। तो अभी फ़िलहाल तो यही है कि फ्रेश होने के बाद हम लोग यहाँ से निकलते हैं। बात की जाए रूम स्टे की तो थोड़ा सा कॉस्टली समझ में आया, जैसा कि 2-3 होटल्स गए हम लोग तो 3000, 4000, 5000 इसके ऊपर ही। हम लोगों ने 5 लोगों के हिसाब से पूछा तो वही हमें 5000, 4000 इसके ऊपर ही रेंट था, तो काफ़ी कॉस्टली लगा। वैसे भी सावन चल रहा है तो शायद इस वजह से भी हो सकता है।
ये हो रही तैयारी जम से। अरे बाप रे, ये हमारे भैया पाउडर लगाते, क्रीम लगाते हुए, ये बहुत खतरनाक स्थिति है रूम की। सब बिल्कुल लगे हैं तैयार होने पे।
चलो भोजन का। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये रेस्टोरेंट बहुत ही शानदार है और हम लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। बनारसी तड़का रेस्टोरेंट जो कि शानदार है। और अब देखना यह है कि यहाँ का भोजन कितना डिलीशियस है और खाना में कितना मज़ा आने वाला है। तो यह बनारस की बेस्ट होटल सुनने में आया है और हम लोग यहाँ पर पहुँच चुके हैं। चलो। और दोस्तों खाने के लिए भी बहुत इंतज़ार करना पड़ा, खाना बहुत देर लग रही है आने में। और अब देखो कब तक आता है, खाली प्लेट लेके हम लोग बैठे हैं। और ये डिलीशियस भोजन जो कि लगभग आ ही गया है, दाल फ्राई, तड़का और कढ़ाई पनीर। तो चलो ये व्यंजन को हम जल्दी जल्दी लेते हैं, भूख लगी क्योंकि बहुत जम के। और ये हम घर वापसी की ओर, कहने का मतलब रूम वापसी की ओर।